केंद्री मंत्री इस्मृती रानी लगातार छेत्रों में अब ब्रमड कर रही है लोकसभा चुनाओं में प्रचार कर रही है गाउं गाउं में जा रही है लगातार मैं ये कवरेस देख रहा हूँ यहाँ पर एक बात है प्रधान मंत्री नरिंद मोदी को पर फिर से निजी हम हमले सुरू हो गए कोई उनको ताना साब विपत्च में कह रहा है कोई उनको क्या कहेंगे ऐसा है प्रधान मंत्री मोधी पर विपक्ष द्वारा हमला करना यह जनता के लिए आश्चेरी की बात नहीं है क्यों सही कह रहे हैं जनता जानती है मोधी जी ने हर गरीब को राशन जनता जानती है मोधी जी ने किसान को 6,000 रुपईया का किसान सम्मान ने दी दिया जनता जानती है कि मोधी जी ने करोना की वैक्सीन मुफ्त में हर हिंदुस्तानी को दी आज आप जगदीशपूर में खड़े हैं यहाँ पर जब राहुल गांदी सांसते तो इतना खौफ था कि मंदिर में अगर घंटी बच जाए तो कॉंग्रेस के गुंडे आकर यहाँ पर लोगों को प्रताडित करते पीछे खड़े हैं सब पूछ लीजे देखा तो ताना चाहियों के उपर वो कह रहा है कि नरेंद्र मोधी ने कठोर कदम उठाए हैं इसलिए वो इस प्रका पार्टी ने एक ऐसे व्यक्ति को टिकेट दे दी जो भारत के टुकड़े होने की बात करता है जिस कांग्रेस पार्टी ने उत्तर प्रदेश में ऐसे व्यक्ति को टिकेट दे दी जो मोधी की बोटी-बोटी काटने की बात करता है और ये कांग्रेस के नेता फिर हमको सिख लाते हैं कि वो कितना शिष्टाचार निभा रहे हैं जिसने नरेंद्र मोधी का कतल करने का एक ऐलान किया क्यूं गांधी परिवार ने ऐसे व्यक्ति को टिकेट दिया है बताईए अमें क्या डर गए है विपच्कनेता जो अभी तक विपच्क के नेता गेलान नहीं हो पाया एसा है वो सोचते हैं कि अमेठी की जनता को सडलनी प्रकट होकर भ्रमित कर देंगे यहां गाओं के लोग खड़े हैं आप पूछ लीजिए उनसे वो क्या मूँ लेकर यहां पर आएंगे तो हिसाब देना पड़ेगा पांथ सालों में हमने एक लाग चौदा हजार घर बनाए अब हमारी अम्मा की तो सरकार नहीं है लेकिन राहुल जी की अम्मा जी की तो सरकार थी तब क्यों नहीं यहां बना जगदीशपूर से आप हलियापूर जाने की हाँ कोशिश कीजिए, आपको मात्र हलियापूर जाने तक और किसी का वहाँ पर न्योता होता, ब्या होता, पांच घंटा लगता था, आज वही सफर आपने, मोदी जी ने ऐसी सड़के बनाई है, हम 16 मिनिट में तै कर सकते हैं, यहाँ गोमती नदी का पुल है, जो उसकी प्रतिक्षा सालों से जगदीशपूर की जनता ने किया, अमेठी का बाइपास है, 30 साल की पुरानी डिमांड थी, ऐसा नहीं था कि राहुल जी के पास छमता नहीं थी, सत्ता नहीं थी, नियत नहीं थी, यह सपश्ट है, तो जो हम 5 साल कर पाए, वो शोचाले तक नहीं दिया, जो मोदी ने 5 साल में बना कर दिया है, तो आएंगे, तो उनसे जवाब मांगा जाएगा, तो हमारे साथ इस्मिती रानी जिन्हों ने कहा कि राहुल गांदी 15 वर्स तक यहां पर सांसद रहे, उनकी नियत नहीं थी, और उनकी माता की सरकार भी यहां पर थी, उन्होंने कुछ करना नहीं चाहा है, यहां पर 5 वर्सों में इस पूरे छेत्र की काया कल्प हो चुकी है, वीडियो जली सचीन सैनिक साधरागुन पाने रिपब्लिक भारत, आमेठी